नमस्कार दोस्तों, मैं ashishantil आज एक ऐसा मुद्दा लाया हूं जो आम जिंदगी में हम लोगों से जुड़ा हुआ है। हम अक्सर बात करते हैं तेरी सैलरी मेरे से इतनी ज्यादा है तो मेरी सैलरी तेरे से कितनी कम होगी। वही हम परसेंटेज में बात करें, यानी कि अगर राहुल की सैलरी नरेंद्र से 25% कम है, 25% कम है, तो नरेंद्र की सैलरी राहुल से कितनी ज्यादा होगी। करना क्या देखना, कितना कम है 25, इसको ऊपर लिख दो, 25% कम है तो 100 में 25 कम कर दो, 100 में 25 कम कर दो तो 75 नीचे लिख दो। अब गुणा कर दो 100 से, 25 को अगर काटोगे तो 3, ये काटोगे तो 33.33%, मतलब नरेंद्र की सैलरी राहुल से 33.33% ज्यादा होगी। लोग सोचेंगे 25%, 25% कम है तो 25% ज्यादा होगी, नहीं, ऐसा नहीं होता है। ये math का जादू थोड़ा डिफरेंट होता है, कैलकुलेशन करके देखना और ज्यादा आपको और समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट इधर देखते हैं, 50% ज्यादा है, ये 50 लिख दिया, 50% ज्यादा है, ज्यादा तो 100 में 50 ज्यादा कर दो, 100 में 50 ज्यादा कर दो, 150 लिख दो। अगर 30 ज्यादा होता तो 130 करता, 20 ज्यादा होता तो 120 करता, और अगर 20 कम होता तो 100 में 20 कम करता, यानी नीचे 80 लिखता, और अगर 50 कम होता तो 100 में 50 कम करता, यानी कि 50 लिखता। तो जो भी ज्यादा हो 100 में उतना ज्यादा करना है, जो भी कम हो तो 100 में उतना कम लिखना है नीचे। इसी प्रकार से इसको गुणा करूं ये, तो ये हो जाएगा 3, और इसका भी सेम आंसर हो जाएगा 33.33%। मतलब अगर विराट की सैलरी अनुष्का से 50% ज्यादा है तो अनुष्का की सैलरी विराट से कितने प्रतिशत कम होगी? 33.33। नेक्स्ट क्वेश्चन ये देखते हैं, 80% कम है, 80, 80 कम है, कम है तो 100 में 80 कम करना 20 गुणा में 100, तो आप जानते हो ये हो जाएगा आपका 4 और ये हो जाएगा 400%। मतलब विराट की सैलरी अनुष्का से 80% कम है तो अनुष्का की सैलरी विराट से कितनी ज्यादा होगी? 400%, 400% ज्यादा होगी। इस हिसाब से अगर आप देखोगे, अब यह है, मैं उम्मीद करता हूं इसका आंसर आप लोग दे पाओगे। क्या है? विराट की सैलरी अनुष्का से 20% कम है, कम है, तो अनुष्का की सैलरी विराट से, अनुष्का की सैलरी विराट से कितनी ज्यादा होगी? इसी प्रकार के और क्वेश्चन लाऊंगा, फिर आऊंगा, जरूर आऊंगा। नमस्कार।